Sweet tempered plus noun, ये स्ट्रक्चर मैंने लिखाया था बेटा वहां। अब इस पर भी जो है आप अनेक वर्ड बना सकते हैं। स्वीट टेम्पर्ड के बाद नाउन बदलते जाइए और एक नया वर्ड बनाते जाइए। क्योंकि मधुर स्वभाव का, अगर कोई मधुर स्वभाव का व्यक्ति है, लड़की है, महिला है, लड़का है, नेता है, एक्टर है, नायक है, महानायक है, शिक्षक है, इंजीनियर है, तो आप उस तरह का वर्ड बनाते चले जाइए। बनाइए बेटा ऐसे कि स्वीट टेम्पर्ड मैन, मतलब मधुर स्वभाव का इंसान, मधुर स्वभाव का आदमी। अब यहां पर मैन के जगह पर जोड़ दीजिए लेडी, मतलब मधुर स्वभाव की औरत। यहां जोड़ दीजिए बेटा बॉय, मतलब मधुर स्वभाव का लड़का। यहां जोड़ दीजिए बेटा गर्ल, मतलब मधुर स्वभाव की लड़की। यहां जोड़ दीजिए बेटा लीडर, मतलब मधुर स्वभाव का नेता। यहां जोड़ दीजिए बेटा टीचर, मतलब मधुर स्वभाव का शिक्षक। आप जोड़ दीजिए बेटा डॉक्टर, मतलब मधुर स्वभाव का डॉक्टर। आप जोड़ सकते हैं बेटा यहां पर एक्टर, मतलब मधुर स्वभाव का एक्टर, अभिनेता, ईटीसी। मतलब आप हजारों के संख्या में जो है यहां पर नाउन जोड़कर टेम्पर यानी कि स्वीट टेम्पर के मदद से आप वर्ड बना सकते हैं और इसके मदद से आप सेंटेंस भी बना सकते हैं। छोटा छोटा सेंटेंस बनाइए बेटा, जैसे बोलिए कि he is a sweet tempered man, मतलब वह मधुर स्वभाव का इंसान है। कहेंगे Mister Gandhi was a sweet tempered man, मतलब गांधी जी जो है मधुर स्वभाव के इंसान थे। कहेंगे कि my girlfriend is a sweet tempered girl, my boyfriend is a sweet tempered boy, my husband is sweet tempered man, my wife is sweet tempered lady. आप इस तरह से वर्ड बनाइए, सेंटेंस बनाइए, एकदम नॉन स्टॉप बनेगा, क्योंकि ट्री का आपको पता चल गया। ओके, और भी जो है इस पर सेंटेंसेज हम लोग बनाएंगे। जैसे कहेंगे कि Mister Modi is a sweet tempered man, मतलब मोदी क्या है तो मधुर स्वभाव के इंसान है। Mister Yogi is sweet tempered man, mister Lalu is sweet tempered man, mister Amitabh Bachchan is sweet tempered man, my father is sweet tempered man, my mother is sweet tempered lady. तो इस तरह से जहां आप वर्ड बनाइए और सेंटेंस बनाइए, मतलब नॉन स्टॉप बनेगा। ओके, ध्यान दीजिएगा बेटा। अगला स्ट्रक्चर था हम लोगों का ill tempered, ill tempered plus noun. मैंने बताया था कि इल टेम्पर्ड का मतलब होता है चिड़चिड़ा, चिड़चिड़े स्वभाव का। तो यहां नाउन जो है बदलते जाइए और एक नया वर्ड बनाते जाइए। अगर कोई लड़का हो, लड़की हो, आदमी हो, औरत हो, नेता हो, अभिनेता हो, शिक्षक हो, डॉक्टर हो, वो अगर चिड़चिड़ा टाइप का हो, चिड़चिड़ा स्वभाव का हो, तो वर्ड बनाइए, बनाइए बेटा कि इल टेम्पर्ड मैन, मतलब चिड़चिड़े स्वभाव का इंसान, चिड़चिड़े स्वभाव का आदमी। और मैन के जगह पर क्या कर दीजिए बेटा, लेडी कर दीजिए, मतलब चिड़चिड़े स्वभाव की औरत, महिला। यहां पर अब जो है गर्ल कर दीजिए, मतलब चिड़चिड़े स्वभाव की लड़की। यहां पर बॉय कर दीजिए, मतलब चिड़चिड़े स्वभाव का लड़का। यहां पर टीचर कर दीजिए बेटा, मतलब चिड़चिड़े स्वभाव का शिक्षक। यहां बेटा डॉक्टर कर दीजिए, मतलब चिड़चिड़े स्वभाव का डॉक्टर। यहां लीडर कर दीजिए बेटा, मतलब चिड़चिड़े स्वभाव का नेता। यहां एक्टर कर दीजिए बेटा, मतलब चिड़चिड़े स्वभाव का अभिनेता, ईटीसी कर दीजिए। क्योंकि जो है हजारों के संख्या में जो है नाउन आप जोड़कर हजारों के संख्या में वर्ड बना सकते हैं। अब सेंटेंस भी इस पर आप बना सकते हैं बेटा। जैसे आप बोल सकते हैं किसी को, अगर लगता है कि वो इसी स्वभाव का है, मतलब इल टेम्पर्ड आदमी है, इल टेम्पर्ड लेडी है, इल टेम्पर्ड गर्ल है, इल टेम्पर्ड बॉय है, डॉक्टर है, इंजीनियर है, लीडर है, टीचर है, स्टूडेंट है, तो बनाइए कि he is a ill tempered man, मतलब वह चिड़चिड़े स्वभाव का इंसान है, आदमी है। She is a ill tempered lady, मतलब वह चिड़चिड़े स्वभाव की औरत है, महिला है। मैंने बताया था कि इल टेम्पर्ड किसको कहते हैं, मतलब कुछ औरतें होती हैं, कुछ मर्द होते हैं जिनके शरीर में ब्लड नहीं रहता है, तो एकदम चिड़चिड़ा रहते हैं, एकदम लगे कि जो है किसको माने किससे लड़ाई कर ले, किससे झगड़ा कर ले, जो कुछ भी आप कहिएगा वो आप ही पर अपना गुस्सा उतार लेगा। ओके, उसकी फिजिकल प्रॉब्लम है लेकिन आप पर अपना गुस्सा उतार लेगा। तो वैसे इंसान को हम क्या कहते हैं, इल टेम्पर्ड कहते हैं। तो सेंटेंस बनाइए, जितना मन करे सेंटेंस बना सकते हैं, क्योंकि वर्ड तो बनने लगा है। आप किसी का नाम रखकर भी बोल सकते हैं कि Ragini is a, sorry, Ragini is, सब में एन लगा, he is an, she is an, Ragini is an ill tempered girl, मतलब रागिनी क्या है, तो इल टेम्पर्ड गर्ल है। रागिनी क्या है, इल टेम्पर्ड गर्ल है। ओके, इस तरह से बहुत सारे sentences बनाए जा सकते हैं इन वर्ड्स के मदद से। ओके, इल टेम्पर्ड के बाद कौन सा स्ट्रक्चर था बेटा?
The first step towards achieving your dreams is having the right coach. Get the best education with English Plus by Sanjeev Siwani and make your spoken English dreams come true. Download the app now.